हेलो बच्चों, कैसे आप लोग सब? आज हम क्या करेंगे, इंग्लिश का worksheet सॉल्व करेंगे, ठीक है? और फिर आपको डेट टू डेट इसका रेगुलर का होमवर्क करना है, ओके बेटा? ऐसा ही सेम worksheet आपको भी मिलेगा, उसको आपको कंप्लीट करना है। इस वीडियो को देख देख कर, इससे सीख कर इसको कंप्लीट करना है, ओके? तो देखो फर्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, write spellings from A to Z, यानी ए से जेड तक के सारे लेटर्स की हम क्या लिखेंगे, स्पेलिंग लिखेंगे। कैसे, चलो देखते हैं। ए फॉर तो क्या आएगा, एप्पल, एंट, एरोप्लेन, आप कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे, एंट लिखेंगे, ए एन टी, एंट। आपकी जो मर्जी हो आप वो लिख सकते हो। एंट यानी क्या होता है, चींटी, ठीक है। बी फॉर क्या होता है, देखो बॉल है, बनाना है, बहुत सारी चीज़ें होती है, है ना। हम क्या लिखेंगे, banana, B A N A N A, banana, okay. देखो ये कब का होमवर्क है आपका, सेवनटीन का, ठीक है। डेट टू डेट रेगुलर आपका होमवर्क कंप्लीट होना चाहिए, ओके। अब देखो सी फॉर क्या होता है, तो हम लिखेंगे C R O W crow, crow यानी कौवा, ओके। अब डी, डी से डॉग होता है, बहुत कुछ होता है, है ना। हम क्या लिखेंगे, D U C K duck, duck यानी बतख, ओके। अब ई, ई से हम क्या लिखेंगे, E A R L Y, early, early यानी जल्दी, ठीक है। फिर एफ, एफ फॉर क्या होता है, हम लिखेंगे F O R G E T, forget, forget यानी भूल जाना। हम जितना ज़्यादा अलग अलग तरह की स्पेलिंग लिखेंगे उतनी ज़्यादा हमको वैरायटी याद होगी। अब ए से एप्पल ही होता है ऐसा ज़रूरी नहीं है, लेकिन हमको तो वही आता है, तो जिस वजह से हमको हमेशा वही याद रहता है। तो हम जितने ज़्यादा क्रिएटिव बनेंगे उतनी ज़्यादा स्पेलिंग याद होएगी, है ना। फिर जी फॉर हम क्या लिखेंगे, G O A T, goat, goat यानी बकरी। H, H U T, hut, hut यानी झोंपड़ी, okay. I, I C E, ice, ice यानी बर्फ। अब J, J U I C E, juice, juice यानी रस जो हम पीते हैं ना, फलों का जूस पीते हैं यानी फलों का रस पीते हैं, उसको क्या बोला जाता है, जूस। अब है के, के से हम क्या लिखेंगे, K N O W know, know यानी जानना, ओके। एल, एल से हम क्या लिखेंगे, L I O N lion, lion यानी शेर। M, M double O N moon moon यानी चंदा मामा। N N E S T nest nest यानी घोंसला। O O W L owl owl यानी उल्लू। P P A double R O T parrot parrot यानी तोता। Q Q U I L L quail quail यानी पंख। R R A T rat rat यानी चूहा। S S O N son son यानी बेटा। T T I N tin tin यानी पतरे का जो डिब्बा होता है ना, लोखंड का बना हुआ, उसको बोला जाता है टीन। अब पेज टर्न करेंगे। अब देखो इस पे भी सेवनटीन लिखा है ना, यानी ये पेज भी आप कब करोगे? सेवनटीन को, ओके। अब टी के बाद क्या आता है? U U P up up यानी ऊपर। V V A N van, जिसमें आप स्कूल आते जाते हो ना, वैन गाड़ी। W W A T C H watch watch यानी घड़ी। X X M A S Xmas जो क्रिसमस ट्री होता है ना, उसको क्या बोला जाता है? एक्समस। क्रिसमस को शॉर्ट में हम क्या बोलते हैं? एक्समस बोलते हैं, ठीक है। अब Y Y E S yes yes यानी हाँ। जेड जेड से क्या आएगा? Z I P zip zip यानी चैन। ओके, अब पेज टर्न करेंगे। देखो नेक्स्ट पेज पर कौन सी डेट का होमवर्क है? एटीन का। तो यानी आपको यह कब करना है? एटीन को करना है। अब नेक्स्ट पेज पर हम क्या सीखेंगे? वॉवेल्स। वॉवेल्स यानी स्वर। देखो ए बी सी डी जो ट्वेंटी सिक्स लेटर होते हैं ना, वो उसी में से ही स्वर बाहर आते हैं। जैसे कि हिंदी गुजराती में अलग से लिखते हैं ना हम अ आई ई, इंग्लिश में अल्फ़ाबेट के अंदर ही वॉवेल होते हैं, जो आपको फर्स्ट सेमेस्टर में भी सिखाया गया था। तो वॉवेल कितने होते हैं? फाइव होते हैं। तो ट्वेंटी सिक्स लेटर में से फाइव वॉवेल हटा देंगे तो यानी कितने बचे? ट्वेंटी वन। तो जो ट्वेंटी वन होते हैं वो क्या होते हैं? कॉन्सोनेंट्स होते हैं, यानी कि व्यंजन होते हैं। तो उसके अलावा के ये जो फाइव लेटर है वो क्या हुए? वॉवेल्स हुए, यानी कि इंग्लिश वाले स्वर हुए। ओके, तो कौन कौन से होते हैं? ए छोटी ए बी सी डी, बड़ी A B C D, small और कैपिटल दोनों में ही सेम ही होते हैं वॉवेल, ठीक है।
A A E E I I O O U U ठीक है? यानी कि कितने वॉवेल हुए? Five A E I O U आ रहा है समझ में? अब हम इसकी एक एक्सरसाइज देख लेंगे तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा। क्या दिया है? राइट वॉवेल्स इन ब्लैंक्स यानी ये जो आपको ब्लैंक्स दिए गए हैं, उसमें ऊपर जो सर्कल बनाकर वॉवेल दिया गया है, स्वर दिया गया है, उसको आपको इस फिलअप में भरना है। अगर पहले लेटर में आएगा तो मैंने आपको सिखाया है कि फ़र्स्ट लेटर हमेशा कैपिटल लिखा जाता है तो उसमें बड़ा ए आएगा या ई या आई या ओ या ऊ, जो यू, जो भी बोला हो उसमें, ठीक है? तो पहले में हमको क्या लिखना है? ए लिखना है। तो सी डैश एन तो बीच में आया ना, यानी कि हम स्मॉल वाला ए लिखेंगे। सी ए एन can ठीक है? अब एम ए एन मैन क्यों वापस से छोटा ए लिखा? क्योंकि बीच में आया है, ठीक है? सी ए टी कैट ठीक है? अब इसमें दिया है डैश एन डी यानी फ़र्स्ट लेटर हमको फिलअप भरना है तो इसलिए हम क्या, कौन सा लिखेंगे? बड़ा ए लिखेंगे। क्यों? क्योंकि फ़र्स्ट लेटर है। देखो सब जगह फ़र्स्ट लेटर कैपिटल लिखा है ना तो इसमें भी हम कैपिटल लिखेंगे ए, ओके? अब इधर भी आएगा बड़ा वाला ए, क्योंकि फ़र्स्ट लेटर भरना है हमको, ओके? अब सेकंड दिया है ई, तो एम ई एन, क्यों छोटा ई आया? क्योंकि बीच में है, okay? Y E S G E T get. अब देखो इसमें फ़र्स्ट लेटर में लिखना है ना, इसलिए हम बड़ा ई बनाएँगे, ओके? डब्ल्यू ई वी यू समझ में आया बेटा आपको? लेटर सेम ही है, लेकिन अगर बीच में या एंड में लिखना हो तो स्मॉल, स्टार्टिंग में लिखना हो तो क्या।
अब नेक्स्ट वॉवेल लेंगे, नेक्स्ट दिया है आई, ठीक है, कैपिटल और स्मॉल आई, ओके। तो इसमें क्या स्मॉल लेटर नहीं आएगा, कैपिटल आएगा, क्यों? क्योंकि फर्स्ट लेटर में लिखना है। तो I S is, I C E ice, I N K ink, ठीक है। अब देखो इसमें बीच में लिखना था तो क्या आया, के I N G king, लेकिन स्मॉल लेटर वाला, ठीक है। फिर P I N K pink, ठीक है। आया समझ में? जब हमको स्टार्टिंग में लिखना है तो कैपिटल, बीच में या एंड में लिखना हो तो स्मॉल लेटर। पेज टर्न करेंगे, देखो अब नेक्स्ट वॉवेल क्या दिया है, ओ, ठीक है, ओ ओ। अब फर्स्ट क्या है, F O R four, O N E one, T H O S E those, M double O N moon, B O X box. अब देखो ध्यान दिया सबने, जहाँ जहाँ पर बीच में या एंड में लिखना है उसमें स्मॉल लेटर है और स्टार्टिंग में कैपिटल लेटर है। फिर है यू यू यू, ठीक है, U S us, U P up, B U T but.
C U T cut और वाई ओ यू यू ठीक है? दिखा कैपिटल और स्मॉल दोनों? आया समझ में?
दिया है नाइनटीन का आपका होमवर्क है, इसमें दिया है my self ठीक है? तो इसमें क्या करना है? My name is dash ठीक है? तो इसमें आप सबको अपना अपना नाम लिखना है। जैसे कि मेरा नाम क्या है? भाग्यश्री है ना? तो मैं मेरा नाम इधर लिखूंगी। B H A G Y A S H R double E okay तो ये मेरा नाम हुआ। वैसे ही आप लोगों का जो भी नाम है, वो आप लोगों को इधर लिखना है। ओके फिर नेक्स्ट दिया है I am a dash अब आपको इस डैश में दो ऑप्शन दिए हैं, गर्ल या बॉय। अब अगर इस वीडियो को कोई गर्ल लिख रही है, आप स्टूडेंट हो, गर्ल हो तो आप लिखोगे गर्ल। अगर बॉय है तो वो लिखेगा बॉय, ओके? जैसे कि मैं गर्ल हूँ ना तो मैं इसमें लिखूँगी G I R L, girl, I am a girl, okay? और अगर कोई सर आपको पढ़ा रहे होते तो वो क्या लिखते, बॉय लिखते। हुआ क्लियर? अब नेक्स्ट है I am dash years old. Dash year year यानी कि आपको इसमें क्या लिखनी है, अपनी उम्र लिखनी है कि आप एट ईयर के हो, नाइन ईयर के हो, सेवन ईयर के हो, आपकी जो उम्र हो वो आपको इसमें लिखनी है, नंबर लिखना है, ओके। फिर है I am in dash standard. अब इसमें भी दो ऑप्शन है, क्योंकि ये worksheet दोनों स्टैंडर्ड के लिए है ना, फर्स्ट और सेकंड दोनों के लिए। तो अगर आप फर्स्ट में पढ़ रहे हो तो आप इसमें लिखोगे फर्स्ट, इस वाली फिलअप में। अगर आप सेकंड सेकंड स्टैंडर्ड के स्टूडेंट हो तो इधर लिखोगे सेकंड। आया समझ में? फिर दिया है I live in dash, okay. तो आप डैश सिटी, सिटी यानी कि शहर, आप कौन से शहर में रहते हो वो लिखना है, ठीक है। तो I live in, देखो कभी भी आप किसी का नाम लिख रहे हो, जैसे कि देखो मैंने इधर अपना नाम लिखा तो फर्स्ट लेटर कैपिटल लिखा ना, कोई जगह का, कोई खाने की चीज़ का नाम लिख रहे हो तो उसका हमेशा फर्स्ट लेटर कैपिटल ही आता है, ठीक है। तो S U R A T, Surat city, हम सब सूरत सिटी में रहते हैं ना, तो इसमें हम क्या लिखेंगे, सूरत की स्पेलिंग लिखेंगे, ओके। फिर है I am from dash country, हम कौन सी कंट्री से आते हैं, कौन से कंट्री में रहते हैं हम, इंडिया में, ओके। तो हम देखो अब इंडिया कंट्री का नाम लिख रहे हैं ना, तभी भी हम फर्स्ट लेटर क्या लिखेंगे, कैपिटल लिखेंगे, I N D I A, India. Country यानी देश, अपने देश का नाम क्या है, इंडिया है ना। फिर है there are dash people in my family. अब देखो पीपल यानी कि लोग, फैमिली यानी परिवार, हमारे परिवार में कितने लोग रहते हैं आपको वो लिखना है। जैसे कि आप घर में टोटल अगर फोर जने, फोर पीपल रहते हो तो इधर फोर लिखोगे, फाइव वाले फाइव लिखेंगे, सिक्स वाले सिक्स लिखेंगे। आपके घर में जितने लोग रहते हैं उनके नंबर आपको इस फिलअप में लिखना है। ओके बेटा, क्लियर हुआ? अब पेज टर्न करेंगे।
देखो, अब नेक्स्ट पेज में क्या दिया है? फिर से my self दिया है, लेकिन देखो, आगे वाले पेज में आपको ये लिख कर दिया गया था, ओके? पीछे वाले पेज में आपको खुद से लिखना है ताकि आपकी कॉपी राइटिंग भी हो जाए, ओके? और सब होमवर्क आप लोग खुद से करोगे, क्योंकि आप लोगों को पता है मैं सबकी राइटिंग पहचानती हूँ, ओके ना? तो आप किसी की खाली स्पेलिंग जानने में हेल्प ले सकते हैं, बाकी राइटिंग का पूरा पोर्शन आप लोगों को खुद से करना है, ठीक है? तो ऐसे ये आपको नंबरिंग डालकर दी हुई है, आपको पीछे से देखकर वो सारे फिलअप यहाँ पर फिर से लिख के और खुद से भरना है, ओके? अब पेज टर्न करेंगे। अब कौन सी डेट का होमवर्क आ गया हमारा? ट्वेंटी का, ठीक है? तो इसमें क्या दिया है? These fill in the blanks with this. This, अब देखो दिस का मतलब क्या होता है? यह, यानी कि जो चीज़ हमारे पास में होती है ना, हमारे करीब में होती है, उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं? This use करते हैं। आया समझ में? देखो जैसे कि डैश is an apple, तो एप्पल जहाँ पर लिखा है उसके पास में ही एप्पल का ड्राइंग बना हुआ है ना, यानी कि इसमें क्या आएगा? दिस आएगा। आया समझ में? जो आपके नाम लिखा हुआ है उसके पास में ही है ना, तो पास यानी कि यह, यह को क्या बोलते हैं हम? दिस बोलते हैं, ठीक है? तो इसमें क्या आएगा? दीज आएगा। आया समझ में? तो वैसे ही the that dash is a banana, okay? तो बनाना के पास में ही बनाना बना हुआ है ना, यानी कि हम इसमें भी क्या लिखेंगे? दिस लिखेंगे। Dash is a tree, tree के पास में ही ट्री बना है, यानी कि हम क्या लिखेंगे? दिस लिखेंगे, ओके? फिर dash is a pen, pen के पास में ही पेन है, इसलिए हम लिखेंगे दिस. आया समझ में? फिर नेक्स्ट है डैश is a house, तो हाउस क्या है? हाउस की स्पेलिंग के पास में है ना, इसलिए हम क्या लिखेंगे? दिस लिखेंगे। दिस यानी पास में होना, यानी कि यह। आया समझ में? पेज टर्न करेंगे। अब देखो नेक्स्ट कौन से डेट का होमवर्क आया हमारा? ट्वेंटी का। इसमें भी क्या दिया है? Fill in the blanks with that. That यानी कि वह, यानी कि दूर है वो चीज़ हमसे, उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं? That use करते हैं। आया समझ में? दैट यानी वह, दिस यानी यह। हुआ क्लियर? जैसे कि डैश is a सन। अब देखो सन की स्पेलिंग इधर लिखी है, लेकिन सन की ड्राइंग उससे दूर है ना, तो यानी कि दैट, तो हम इसमें क्या लिखेंगे? दैट. आया समझ में? Dash is a star, star की स्पेलिंग और उसकी ड्राइंग दूर दूर है ना, यानी कि हम क्या यूज़ करेंगे? दैट.
हुआ clear? Dash is a cloud. Cloud यानी क्या होता है? बादल होता है है ना? तो पर वो दूर है ना उससे, इसलिए हम क्या लिखेंगे? That. Okay. Dash is a flower. A flower और उसकी ड्राइंग दूर है, इसलिए that. Dash is a chalk. Chalk की ड्राइंग और स्पेलिंग पास पास है, नहीं ना, दूर है ना, इसलिए हम क्या लिखेंगे? दैट. आया समझ में? अगर कोई चीज़ हमारे पास में है तो हम यूज़ करेंगे दिस, अगर वो चीज़ हमसे दूर है तो हम क्या यूज़ करेंगे? That. Okay, page turn करेंगे। देखो नेक्स्ट पेज में क्या दिया है? Fill in the blanks with boy और गर्ल। ये कौन सी तारीख का होमवर्क है आपका? ट्वेंटी वन का, ठीक है। तो गौरव is a dash. देखो इस फिलअप, सारी फिलअप्स में हमको क्या करना है? नाम जानकर हमको ये पता लगाना है कि वो बॉय है कि गर्ल है। अगर बॉय है तो हम उसमें लिखेंगे बॉय, गर्ल है तो लिखेंगे गर्ल। तो Gaurav is a dash. Gaurav यानी बॉय का नाम हुआ, तो इसलिए हम इसमें क्या लिखेंगे? बी ओ वाई बॉय। आया समझ में? Raghav is a dash. Raghav क्या हुआ? बॉय हुआ ना बेटा, तो हम क्या लिखेंगे? बी ओ वाई बॉय। अब है Ragini is a dash. Ragini क्या हुई? लड़की हुई ना, तो हम क्या लिखेंगे? G I R L girl. हो रहा है क्लियर, आ रहा है समझ में? अब है Gauravi is a dash. Gauravi क्या हुई बेटा? गर्ल हुई ना, तो हम इसमें लिखेंगे girl. Kunal is a dash. Kunal वापस से क्या हुआ? बॉय हुआ ना, तो बी ओ वाई बॉय। आया समझ में? पेज टर्न करेंगे। देखो अब वापस से ट्वेंटी वन का आया ना होमवर्क। इसमें क्या दिया है? Fill in blanks with fruit and vegetable. अब ये जो नीचे फिलअप्स दिए हैं उसका नाम पढ़कर आपको पहचानना है कि वो फ्रूट है या वेजिटेबल है। फ्रूट के आगे फ्रूट लिखेंगे और वेजिटेबल के आगे वेजिटेबल लिखेंगे। तो क्या आएगा? एप्पल is a, Apple क्या होता है? फ्रूट होता है ना, तो क्या लिखेंगे? F R U I T S fruits. Apple fruit होता है ना, एस नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि बहुत सारे एप्पल नहीं लिखा है, ओनली एप्पल लिखा है ना, इसलिए फ्रूट आएगा। Okay. Ladies finger is a dash. Ladies finger, इसमें एपोस्ट्रोफी नहीं आता है, ओनली एस आता है। Okay. Ladies finger is a dash. Ladies finger यानी क्या होता है? भिंडी। तो भिंडी क्या है? वेजिटेबल है ना, तो हम वेजिटेबल की स्पेलिंग लिखेंगे V E G E T A B L E vegetable. आया समझ में? Banana is a dash. Banana क्या हुआ? वापस से फ्रूट हुआ, Okay. Potato is a vegetable, very good. तो हम इसमें क्या लिखेंगे? वेजिटेबल का स्पेलिंग लिखेंगे। Okay. Onion is a dash. Onion क्या होती है? वेजिटेबल। तो हम इसमें क्या लिखेंगे? वेजिटेबल का स्पेलिंग लिखेंगे। आया समझ में? है ना सिंपल? पेज टर्न करेंगे। देखो नेक्स्ट पेज कौन सा आया? ट्वेंटी टू का होमवर्क आया, ठीक है। इसमें क्या दिया है? मैचिंग दिया है। तो देखो इधर कैपिटल लेटर की स्पेलिंग्स है, इधर स्मॉल लेटर की स्पेलिंग है। तो अगर हमको पहचानना आता है कि कैपिटल लेटर में ए ऐसे लिखते हैं तो स्मॉल में कैसे लिखते हैं, तो हम उसकी मैचिंग कर पाएंगे, ठीक है। जैसे कि इधर दिया है एप्पल, तो अब हम यहाँ पर ढूंढेंगे कि स्मॉल लेटर वाला ए कहाँ है, तो ये रहा। तो एप्पल और एंट भी होता है ना ए फॉर, तो हमको फर्स्ट लेटर ढूंढना है, ठीक है। तो ये ए और ए मैचिंग हुआ ना, तो हम इससे मैच कर देंगे। आया समझ में? अब नेक्स्ट दिया है C, C for comb, comb यानी कंघी, और एक और छोटा वाला सी कहाँ है? ये रहा। तो सी फॉर कैट भी होता है, तो कॉम और कैट को मैच करेंगे, ओके। फिर है डॉक्टर, तो डी फॉर डॉक्टर, और ये रहा स्मॉल लेटर वाला डी, तो डी फॉर डॉग भी होता है। आया समझ में? एफ फॉर फिंगर, फिंगर यानी उंगलियां, और छोटा वाला एफ ये रहा, तो एफ फॉर फैन, फैन यानी पंखा, हुआ मैचिंग। अब जी, जी फॉर गोवा, छोटा वाला जी ढूंढेंगे तो ये रहा, तो इसको इससे मैच कर देंगे। हुआ, आया समझ में? पेज टर्न करेंगे। देखो नेक्स्ट पेज भी क्या है आपका, ट्वेंटी टू का होमवर्क है। इसमें क्या दिया गया है? मैचिंग। अब हम क्या करेंगे, ये जो ड्राइंग बने हुए हैं उसकी स्पेलिंग सामने दी गई है, तो अगर हमको स्पेलिंग आती होगी तो ही हम मैचिंग कर पाएंगे ना, इसलिए सबसे पहले आपको उनकी स्पेलिंग सिखाई गई है, ठीक है। तो ये क्या है? एप्पल, ठीक है। अब A double P L E apple कहाँ है? ये रहा, तो इससे इसको मैच कर देंगे। आया समझ में? फिर है ट्री, ट्री कहाँ है? ये रहा, क्योंकि टी फॉर ट्री होता है, तो हम इससे इसको मैच करेंगे। आया समझ में? फिर है फ्लावर, ओके, तो फ्लावर को फ्लावर से मैच करेंगे। स्टार, स्टार को स्टार से मैच कर देंगे। आया समझ में? पेज टर्न करेंगे। देखो नेक्स्ट पेज कौन सा आया? ट्वेंटी थ्री का होमवर्क आया आपका, ओके। इसमें क्या दिया है? See the picture and write the name. हमको ये पिक्चर देखनी है और कौन सी पिक्चर बनी हुई है उसका नेम लिखना है।
तो फ़र्स्ट किसका ड्राइंग है? ट्री का। तो ट्री की स्पेलिंग हम लिखेंगे T R double E tree. Okay, फिर नेक्स्ट है ग्रेप्स। तो ग्रेप्स का स्पेलिंग लिखेंगे G R A P E S grapes. Okay, फिर नेक्स्ट है star, S T A R star. फिर ये क्या है? Chalk, C H A L K chalk. आया समझ में? पेज टर्न करेंगे। अब देखो ये भी आपका ट्वेंटी थ्री का होमवर्क है। इसमें क्या दिया है? Circle the rhyming word. Rhyming word यानी ऐसे शब्द जो एक जैसे ही बोले जाते हैं, ठीक है। जैसे कि ये क्या है? Bat, B A T bat. अब देखो नेक्स्ट क्या दिया है? कैट, कैन, हॉट। तो बैट से मैचिंग मिलता हुआ कौन सा हुआ? कैट हुआ ना, क्योंकि कैन नहीं होता है, हॉट तो बिल्कुल ही चेंज हो गया, कैन भी नहीं हो सकता, तो कौन सा होगा? कैट होगा। बैट कैट सेम लग रहा है ना, इसलिए। आया समझ में? नेक्स्ट दिया है बी यू टी बट। इसलिए आपको बोलते हैं बार बार बोलने की प्रैक्टिस करनी है, आपको बोलना आएगा तभी आप उसके राइमिंग वर्ड ढूंढ पाओगे ना। तो क्या दिया है? बट, तो पेन, पिन, पुट, और फिर बट का क्या आएगा? सी यू टी कट। क्यों? अब देखो आप बोलोगे इधर भी यू टी है, इधर भी यू टी है, तो ये क्यों नहीं मैच हुआ? क्योंकि पी यू टी को क्या बोला जाता है? पुट बोला जाता है, ठीक है। तो इसमें क्या आएगा? कट, बट कट, मैचिंग हुआ ना। फिर है एच ई एन हैन, ठीक है। तो हैन आगे क्या दिया है? हट, टेन, सीन। तो हैन का मैचिंग क्या मिला हमको? टेन मिला है ना, इस पे सर्कल बनाएंगे। फिर है S U N sun, bun dog try. तो हमने सन से मैचिंग क्या बोला? बन बोला, तो इस पे मैच करेंगे। आया समझ में? फिर है बी आई एन बीन, तो क्या दिया है? B E N Ben, P I N pin, H O W how. तो बीन से मैचिंग हमने क्या बोला? पीन बोला। आया समझ में? इस, इसी वीडियो को फॉलो करते हुए आप लोगों को भी अपनी worksheet कंप्लीट कर लेनी है और डे टू डे सबका होमवर्क कंप्लीट हो जाना चाहिए। Okay, okay, bye, thank you, have a nice day.